बच्चों, हम बारहवीं कक्षा गणित की पाठ्य पुस्तिका का अध्याय छह अवकलज के अनुप्रयोग पढ़ रहे हैं, जिसके अंतर्गत विविध प्रश्नमाला के प्रश्नों को आज यहाँ हम हल करेंगे। तो देखिए, हमारा अगला प्रश्न प्रश्न संख्या 16 क्या कहता है? मान लीजिए एक ए बी क्लोज इंटरवल है, इस पर परिभाषित एक फलन एफ है, इस प्रकार है कि सभी x जो है बिलोंग्स टू ए बी के लिए f dash x greater than zero है, यानी कि उसकी अवकलनीयता क्या है, किसी भी बिंदु पे अवकलनीयता, x पे बिंदु पे अवकलनीयता जीरो से बड़ी है, और जीरो से बड़ी होती है तो फलन वर्धमान हो जाता है। तो ये हमको सिद्ध करना है। तो सिद्ध कीजिए कि ए बी पर एफ एक वर्धमान फलन है। ये कंडीशन तो आप जानते हैं कि f dash x is greater than zero तो फलन वर्धमान, f dash x less than less than zero तो आप कहेंगे फलन निरंतर ह्रासमान। लेकिन यहाँ पर ये हमें सिद्ध करके बताना है। तो देखिए, हम कुछ एक्स वन एक्स टू, क्या कंडीशन होती है वर्धमान की? वर्धमान की कंडीशन होती है एक्स वन से बड़ा हो एक्स टू, तो ये बात इंप्लाइज हो जाए कि एफ एक्स वन से बड़ा है एफ एक्स टू, तो फलन निरंतर वर्धमान कहलाता है बच्चों। और हम कहें कि अगर x1 से बड़ा है x2 और ये उल्टा हो जाए, यानी कि आप कहें कि एफ एक्स टू से बड़ा है एफ एक्स वन, तो इस कंडीशन में हमारा फलन जो है बच्चों निरंतर ह्रासमान हो जाता है। ये निरंतर x के बढ़ने के साथ उनके मानों में भी बढ़ोतरी हो x के फलन के मानों में उन बिंदुओं पर, तो हम फलन को वर्धमान बताते हैं, अदरवाइज इस स्थिति में ह्रासमान बताते हैं। ये कंडीशंस है, अपने को इस कंडीशन तक पहुंचना है, सिद्ध हो जाएगा कि फलन वर्धमान है। तो सबसे पहले मान लेते हैं फॉर ऑल, माना for all x one comma x two belongs to क्या आपका A B, A B open interval में कोई एक्स वन एक्स टू है, इस प्रकार हैं, इस प्रकार हैं सच दैट कि जो x1 है उससे बड़ा है x2, इस प्रकार है। मतलब कि सभी बिंदु जो a और b के मध्य में है x1 x2, उसमें x1 से बड़ा x2 होना चाहिए, उन सब के लिए मैं बात कहना चाहता हूं। तो हम कहेंगे तब जो x1 x2 जो भी बिंदु AB के मध्य होंगे उनका एक जो क्लोज इंटरवल बनेगा वो उपसमुच्चय होगा किसका, AB का। ये बात समझ में आई, ये दूसरा पॉइंट। अगर ऐसा है तो हम ये बात कहेंगे। अब अब यदि फलन एफ एक्स ए बी में अवकलनीय है है तो हम ये कहेंगे x1 comma x two में भी अवकलनीय होगा। एक बात, अगर भाई फलन जो है x1 x2 किसके हैं, ए बी अंतराल के मध्य के कोई बिंदु हैं, इन दोनों के बीच के बिंदु हैं, इन दोनों के बीच के बिंदु हमने मान लिए हैं। अब अगर ओपन इंटरवल ए बी में फलन क्या है, अवकलनीय है एफ एक्स, तो निश्चित रूप से x one comma x two जो ओपन इंटरवल है इसमें भी अवकलनीय होगा। दूसरी बात, तथा यदि फलन एफ एक्स ए बी में संतत है तो वैसे ये बात कहने की जरूरत नहीं है, जब अवकलनीय के लिए कह दी तो हम सीधे भी कह सकते थे संतत है तो f x x one comma x two close interval में संतत होगा। ये बात स्टेटमेंट सामने आया। अब देखिए लाग्रांज जो था, लाग्रांज प्रमेय आपने पिछले अध्याय में पढ़ी है, माध्यमान प्रमेय लाग्रांज की। तो लाग्रांज ने क्या कहा था कि मुझे ऐसा फलन दे दीजिए आप लोग जो क्लोज इंटरवल में तो संतत हो और ओपन इंटरवल में अवकलनीय हो। तो उसने दो बातें कही थी आपको कि कोई न कोई एक बिंदु सी इस प्रकार मिलेगा कि जहां पर f dash c f b minus f a upon आपका बी माइनस ए के बराबर हो जाएगी। तो आप कहेंगे माध्यमान प्रमेय से आप कह सकते हैं कि एक बिंदु c belongs to x1 comma x two इस प्रकार होगा। यहां ए बी की जगह मैंने क्या ले लिया है, x1 x2 प्रकार होगा, क्योंकि जिसमें अपने को संतत संतत और अवकलनीय बताया है वही अंतराल तो हम लेंगे। होगा यदि कब एफ डैश सी आपका हो जाएगा f x two minus f x one, यानी f b minus f a हुआ, ए की वैल्यू ये और बी की वैल्यू ये। आप माध्यमान प्रमेय को सर्च कर लें पीछे जाके, अपॉन आपका x two minus x one. अब प्रश्नानुसार प्रश्नानुसार आपको f dash x is greater than zero दे रखा है, तो ये इंप्लाइज करता है अगर f dash x greater than zero है तो एफ डैश सी, सी तो इसका कोई बिंदु है अंतराल के मध्य का कोई, उस पे भी अवकलनीयता क्या होनी चाहिए, ग्रेटर देन जीरो होनी चाहिए। और f dash c greater than zero हो गया तो हम कह देंगे एफ डैश सी की वैल्यू लाग्रांज प्रमेय से कितनी है, इतनी है कि f x two minus f x one upon क्या x two minus x one greater than zero. तो फिर इसके बाद हम बात आगे बढ़ाएं तो x one minus x, x two minus x one zero में गुणा हो जाके जीरो हो जाएगा, यहाँ से मिलेगा f x two minus f x one greater than zero, implies हो जाएगा बच्चों एफ एक्स टू और greater than f x one. आप क्या लेकर चले थे स्टार्टिंग में, आप एक्स वन और एक्स टू को ऐसे बिंदु लेकर चले थे कि एक्स वन से बड़ा हो एक्स टू। तो देखिए आपने प्राप्त क्या किया बच्चों, आपने प्राप्त किया एफ एक्स टू से बड़ा है एफ एक्स वन, इस तरह से। तो आप ये कह सकते हैं यहां से इंप्लाइज that, implies that जब एक्स वन से बड़ा है एक्स टू तो एक्स वन पर फलन के मान से बड़ा निकलता है फलन का मान किस पर, एक्स टू पर। तो यहां से हम कहेंगे ये for all x one x two belongs to A B की बात हुई है जो स्टार्टिंग में मानकर चले थे हम। तो तब हम यहाँ से कहेंगे कि एफ एक्स क्या होगा, वर्धमान होगा, वर्धमान होगा, निरंतर वर्धमान से यहाँ वर्धमान का तात्पर्य है। इस तरह से बच्चे इसको सिद्ध कर सकते हैं। अगला देखिएगा क्वेश्चन नंबर सत्रह, सिद्ध कीजिए कि आर त्रिज्या के गोले के अंतर्गत अधिकतम आयतन के बेलन की ऊंचाई टू आर अपॉन रूट तीन है, अधिकतम आयतन भी ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन कह रहा है कि एक आर त्रिज्या का गोला आपको दे दिया गया है और गोले में आप बना रहे हो एक बेलन और उस बेलन का जो आयतन है वो अधिकतम होगा, कब होगा, जब उसकी ऊंचाई इतनी होगी। ये क्वेश्चन में सिद्ध करना है। जो आपको दिया जाता है वो कांस्टेंट वैल्यूज होती हैं। तो कांस्टेंट क्या है, दिया क्या गया है, गोले की त्रिज्या आर फिक्स कर दी गई है, तो ये अचर राशि है। अगर गोले की त्रिज्या फिक्स है, अचर है, तो गोले का आयतन, गोले का आपका पृष्ठीय क्षेत्रफल सब क्या रहेगा, आपका अचर रहेगा। बात रही बेलन की, तो बेलन के लिए आप स्वतंत्र हैं। उस गोले के अंतर्गत आपको गोला एक दे दिया गया है और अंदर बेलन बनाने की बात कही जाए तो आप अपनी मर्जी से उसकी ऊंचाई और उसकी त्रिज्या, मतलब कि बेलन की त्रिज्या और ऊंचाई को चेंज कर सकते हैं। आप अगर ऊंचाई बढ़ा देंगे तो त्रिज्या आपकी कम हो जा, कम हो जाएगी और त्रिज्या बढ़ा देंगे तो ऊंचाई कम हो जाएगी, यानी कि वो परिवर्तनशील राशियां हैं बच्चों। देखिएगा यहाँ पर मैं एक गोला बना देता हूँ, पहले आर त्रिज्या का ये मैंने गोला बना दिया। गोले के अंदर ये जो है एक मैं यहाँ से और ये यहाँ तक एक बेलन का निर्माण करता हूँ कि ये बेलन है, बेलन इस तरह से कुछ मैंने बना दिया।
ये लीजिए, ये बेलन बना दिया। अब आप कोई और भी बना सकते थे, ये पॉइंट यहाँ ले लेते, ये यहाँ ले लेते, तो आपका बेलन इस गोले में क्या हो जाता, कम हाइट का हो जाता, लेकिन फिर त्रिज्या बढ़ जाती। तो बताओ क्या क्या परिवर्तनशील हुआ, बेलन की त्रिज्या और बेलन की हाइट परिवर्तनशील हुई। अब बेलन की त्रिज्या और बेलन की हाइट परिवर्तनशील हुई तो इसका अर्थ ये हुआ कि बेलन का आयतन भी परिवर्तनशील है। तो आप जितने भी इसके अंदर गोले के अंदर आर त्रिज्या के गोले के अंदर बेलन बनाएंगे तो कम कोई ना कोई एक बेलन ऐसा होगा जिसका आयतन सबसे अधिक हो, और उस बेलन की ऊंचाई कितनी होगी, टू आर अपॉन रूट तीन होगी। ये कंसेप्ट मैं काफ़ी क्वेश्चनों में आपको पहले भी समझा चुका हूँ, बच्चे समझ गए होंगे। ये आपका केंद्र है, किसका, गोले का। गोले के केंद्र से यहाँ तक की दूरी क्या होगी, त्रिज्या होगी, जिसको मैं आर बोल दूंगा। और यहाँ से देखिए ये दूरी और ये दूरी किसकी हाइट हो गई, ये आपके बेलन की हाइट होगी। और बेलन की हाइट जो है मैं नाम दे देता हूँ इसको एच नाम दे देता हूँ। बेलन की त्रिज्या की वैल्यू यहाँ से आर, मैं इसको नाम दूँ ए बी सी डी, इसको ओ, इसको पी और इसको क्यू नाम दे दूं तो आप देखेंगे, और मैं मान लूं कि ओ की की लेंथ एक्स है तो ओ पी भी बराबर ही आएगी उतनी, ये एक्स हो जाएगी। तो यहाँ मान लेता हूं जो मैंने लिखा है, माना आर त्रिज्या के गोले में बनाए गए बेलन की त्रिज्या आर तथा ऊंचाई एच है, तब माना जो OP और OQ है, OP equal to OQ equal to X मैंने मान लिया है, ये माना है, ठीक है। ये मैं x जब मानता हूं तो आप देखेंगे जैसे ही हाइट कम होगी x की वैल्यू भी कम हो जाएगी, जैसे ही त्रिज्या बढ़ेगी तो हाइट आपकी त्रिज्या बढ़ने से हाइट कम हो जाएगी। तो त्रिज्या में परिवर्तन किया, हाइट में परिवर्तन हुआ तो x में परिवर्तन हुआ। तो परिवर्तनशील राशियां पहचान ले कौन कौन है आपकी, एक तो x है, एक r है और एक क्या है, ऊंचाई h है, जो कि बेलन के संदर्भ में है। गोले के संदर्भ में सिर्फ त्रिज्या उसकी एक विमा है r, जो कभी चेंज नहीं होगी, अचर राशि है, ठीक है। हमें महत्तम किसको करना है, उसी का फलन बनाते हैं। महत्तम करना है हमें बेलन के आयतन को, तो बेलन का आयतन मान लूं मैं, बेलन का आयतन का फलन आयतन v मान लेता हूं, और इसको मैं v मान लेता हूं तो देखिएगा v इक्वल टू क्या होगा, बेलन का आयतन होता है आपका पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है, जहां ये एक नाम, परंतु आपने OP और OQ को x दिया है, h बराबर कितना बनेगा आपका, P से O, OP plus OQ की वैल्यू h के बराबर है, OP plus OQ की वैल्यू यानी कि x प्लस x बराबर टू एक्स, इसको समीकरण नाम दे दिया दो। ये आपकी ऊंचाई किसकी होगी, बेलन की ऊंचाई, ये आपको ज्ञात करके बतानी है। और वो कितनी आएगी बच्चों, टू आर अपॉन रूट तीन। लेकिन कब आएगी, जब इसका आयतन महत्तम होगा, मतलब अधिकतम होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। V इक्वल टू कितना हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर और h, h की वैल्यू देखना, h की वैल्यू हो जाएगी आपकी टू एक्स आपने यहां पर रख दिया जो कि माना है। अब बात आई r की, अब त्रिज्या r देखिएगा, त्रिज्या r यहां पर अगर मैं इसको 90 डिग्री का एंगल बोल दूं और ये त्रिज्या r है, ये वैल्यू x है और ये कैपिटल R कांस्टेंट वैल्यू है जो कि गोले की त्रिज्या है, ये स्मॉल त्रिज्या बेलन की त्रिज्या है। तो देखिए इस r बराबर हो, हो सकता है कर्ण स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर का अंडर रूट। तो बच्चे कहेंगे जो AP त्रिज्या, बेलन की त्रिज्या, बेलन की त्रिज्या कितनी बोली आपने, r, जो किसके बराबर है, AP के बराबर। AP बराबर क्या लिखा जा सकता है, under root R square minus X square. तो आप यहां से इसको समीकरण तीन नाम दे दें और समीकरण तीन नाम दे दें तो आप आगे देखिए v बराबर क्या हो जाता है, पाई आर स्क्वायर यानी under root R minus X square का whole square into two X. आपने पूरे फलन को x में कन्वर्ट कर लिया, अब इसका अवकलन करना संभव हो जाएगा x के सापेक्ष। तो देखिए v इक्वल टू बन गया पाई आर स्क्वायर का ये R square minus X square into two, two आगे आ जाएगा और x यहाँ पे आ जाएगा। V equal to two pi x को अंदर गुणा कर दूं, आर स्क्वायर एक्स माइनस आपका एक्स क्यूब आ जाएगा। ठीक है, v डैश यानी प्रथम डेरिवेटिव x के सापेक्ष टू पाई तो बाहर है बच्चों, यहाँ पर आर स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ माइनस थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा, x के सापेक्ष अवकलन किया है। ठीक है, v डबल डैश यानी कि v डबल डैश आप निकालेंगे x के सापेक्ष में, ये x के सापेक्ष में है, we x का फलन है। ठीक है, कितना हो जाएगा देखिएगा, यहाँ पर टू पाई हो जाएगा, इसका ये कांस्टेंट वैल्यू है तो जीरो हो जाएगा, यहाँ पर माइनस सिक्स एक्स हो जाएगा, कितना आएगा आपका माइनस बारह पाई एक्स आपका यहाँ पर ये आ जाता है जो कि ऋणात्मक होगा। ठीक है, बात करते हैं अब v dash x equal to zero, first derivative को जीरो रखने पर हमें मिलता है क्या, r square equal to three X square मिल जाएगा। इसका मतलब r इक्वल टू आपका कितना हो जाएगा, रूट थ्री एक्स हो जाएगा, और रूट थ्री एक्स हो जाएगा तो बच्चे कहेंगे x बराबर जो आएगी वैल्यू वो कितनी होगी, आर बाई रूट थ्री। ये पॉइंट मिला। अब ये पॉइंट उच्चतम का है या निम्नतम का है ये देख लेते हैं। तो आप कहेंगे जब x बराबर आर अपॉन रूट थ्री तब आपका डबल, डबल, सेकंड ऑर्डर का डेरिवेटिव क्या है, v डबल डैश किस बिंदु पे, x बराबर r बटा रूट थ्री पर आपको देखिए कितना मिलता है, ये माइनस बारह, ये पाई x की जगह चला गया r अपॉन रूट थ्री, ये वैल्यू कैसी आई आपकी, नेगेटिव आई। तो आप कहेंगे v यानी कि आयतन किसका, आपके बेलन का आयतन अधिकतम होगा या उच्चतम होगा, किस बिंदु पे, इस बिंदु पे होगा। ठीक है, तो जब v अधिकतम होगा यानी कि बेलन का आयतन v अधिकतम होगा, तब x बराबर कितना है, x बराबर है r बटा रूट तीन। बाकी की चीजें और बता देते हैं। X बराबर r बटा रूट तीन है तो बेलन की ऊंचाई की बात हो रही थी, तो बेलन की ऊंचाई की हाइट किससे रिप्रेजेंट की थी, h से। H इक्वल टू कितना था, टू एक्स, और two x, two into x, x की वैल्यू कितनी है, आर बटा रूट थ्री। तो बच्चों आपको क्या सिद्ध करने के लिए बोला था कि आयतन अधिकतम होगा उस स्थिति में बेलन की ऊंचाई टू आर अपॉन रूट तीन होगी, जो कि आपने सिद्ध कर दिया नीचे। अब आपको पूछा गया है कि बेलन का उच्चतम आयतन भी बताइए। अब बेलन का आयतन अधिकतम आयतन V equal to pi R square H आपका था। पाई आर स्क्वायर एच यहां से देखिएगा बेलन का आयतन मैंने इस तरह से आपको रिप्रेजेंट करके दिखाया था कि ये आर स्क्वायर आर की वैल्यू रख दी थी और इस तरह से ये आपका आयतन आया था two pi x R square minus x square. तो एक्स की वैल्यू इसके अंदर रख देंगे तो आपका आएगा two pi R square minus x square into x. तो बच्चे v इक्वल टू देखिए टू पाई आर स्क्वायर की वैल्यू, आर की वैल्यू आर बटा रूट तीन, तो आप कहेंगे यहाँ पर आर स्क्वायर और x की वैल्यू है आर बटा रूट तीन, तो हो जाएगा आर बटा रूट तीन का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा। और यहाँ पर हो जाएगा x, x का मतलब आर बटा रूट तीन। इसको कैलकुलेट करेंगे तो v इक्वल टू देखना टू पाई बाहर में रहेगा, ये हो जाएगा R square minus R square बटा तीन और ये हो जाएगा आर बटा रूट तीन। आगे बात को बढ़ाएं तो देखिए v इक्वल टू कितना आता है बच्चों का, ये टू पाई रहेगा, ये तीन आर स्क्वायर में से एक आर स्क्वायर जाएगा तो दो बट्टा तीन आर स्क्वायर इंटू आर बटा रूट तीन। बच्चे देखेंगे दो दूना चार, चार हो जाएगा, तीन इंटू रूट तीन कितना हो जाएगा आपका थ्री रूट थ्री हो जाएगा, और ये पाई आ जाएगा, और आर स्क्वायर इंटू आर क्या हो जाएगा आर क्यूब. तो इस तरह से बच्चों ने कहा कि जो उच्चतम आयतन होगा, अधिकतम आयतन होगा किस स्थिति में, जब x बराबर आर बटा रूट तीन हो तब ये आपके पास आ जाता है। इस तरह से बच्चे इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। अगला देखिएगा, देखिएगा क्वेश्चन नंबर 18 कहता है कि सिद्ध कीजिए कि अर्धशीर्ष कोण अल्फा और ऊंचाई h के लंबवृत्तीय शंकु के अंतर्गत अधिकतम आयतन के बेलन की ऊंचाई शंकु की ऊंचाई की एक तिहाई है। एक तो ये बात सिद्ध करनी है आपको, और बेलन का जो अधिकतम आयतन है वो ये है। देखिए आपको किसका आयतन अधिकतम करना है, बेलन का, यहाँ ध्यान देने वाली बात है। तो जो बेलन शंकु के अंदर बनाए जा रहे हैं उसका आयतन क्या होना चाहिए, अधिकतम होना चाहिए। तो आप यहाँ पर देखिए, मान लीजिए कोई ये लंबवृत्तीय शंकु आपके पास है, तो इसके अंदर आप कोई इस तरह का बेलन बना सकते हैं। ये इसकी हाइट थोड़ी सी कम रख दी हमने और इसकी त्रिज्या को बढ़ा दिया, इस तरह से कुछ। कोई स्टूडेंट कहे नहीं हम थोड़ी हाइट बढ़ाना चाहते हैं तो त्रिज्या कम हो जाएगी बेलन की, तो इस तरह का कोई बेलन आपके सामने निकल कर आएगा। तो आप देख पा रहे हैं बच्चों, दिए गए इस लंबवृत्तीय शंकु के अंतर्गत आप अलग-अलग प्रकार के बेलन यहाँ पर बना सकते हैं। कोई ना कोई बेलन इस प्रकार का बनेगा जिसका आयतन क्या हो जाएगा, अधिकतम। तो हमें ऐसे बेलन को खोज निकालना है किसमें, इस लंबवृत्तीय शंकु के अंतर्गत जो बेलन बन रहा है उसमें से जिसका आयतन क्या हो, अधिकतम हो। क्वेश्चन बच्चे समझ गए होंगे, हमें बेलन के आयतन को अधिकतम करना है। और जब बेलन का आयतन अधिकतम होगा तो एक चीज और आपके सामने निकल कर आ जाएगी कि अधिकतम आयतन के बेलन की जो ऊंचाई है, हाइट जो है बेलन की, वो शंकु की ऊंचाई की जो है एक तिहाई होगी। तो बड़े से बड़े आयतन वाला बेलन जो बनेगा उसकी ऊंचाई शंकु की ऊंचाई की कितनी होगी, वन बाई थ्री होगी, यानी कि एक तिहाई होगी। ये हमें क्वेश्चन में सिद्ध करना है। अच्छा, दिया गया क्या है, अर्धशीर्ष कोण अल्फा, ये कांस्टेंट वैल्यू है जो दे दिया गया है, ये चेंज नहीं होगा, अल्फा ही रहेगा। शंकु का अर्धशीर्ष कोण कौन सा कहलाता है, ये कहलाता है, इस साइड भी अल्फा, ये भी अल्फा, ये भी अल्फा। अच्छा, इसकी हाइट जो है इस शंकु की आपको कितनी दी गई है, एच दी गई है, तो ये भी कांस्टेंट वैल्यू है। तो हम क्या करेंगे, इसके अंतर्गत जो बेलन बनाएंगे उसकी हाइट को एच डैश मान लेंगे और इस शंकु की त्रिज्या को मान लेंगे अपन आर मान, बेलन की त्रिज्या को हम क्या मान लेंगे, आर मान लेंगे। इस तरह से क्वेश्चन को हम बनाएंगे। तो देखिएगा किस तरह से हम इसे कर सकते हैं। मैं थोड़ा साफ इसका ग्राफ बनाता हूं।
देखिए ये आपका मान लीजिए कि लंबवृत्तीय आपका शंकु हो गया, इसके अंतर्गत आपने कुछ इस तरह का बेलन बना दिया, ये आपने बेलन बना दिया, आपको शंकु के अंदर बेलन दिखाई दे रहा है। ये यहां से लंब ये डाला जो हाइट को प्रदर्शित करेगा, तो ये हाइट जो है क्वेश्चन में गिवन है आपको, शंकु की ऊंचाई कितनी है, एच है। नाम दे देता हूं पॉइंट को A B C, P Q R S, और इसको ओ, और इसको मैं यहां पर दे देता हूं एम। अच्छा, माना बेलन जो बना रहे हैं आप शंकु के अंदर, बेलन की ऊंचाई एच डैश तथा बेलन की त्रिज्या, बेलन की त्रिज्या जो है वो आप आर मान लीजिए, आर तथा बेलन का आयतन वी है। ये चीजें आपने मान ली, तो आर आपकी क्या हो गई, त्रिज्या। ये अर्धशीर्ष कोण इधर अल्फा और इधर भी कितना है, अल्फा। अब बात करते हैं कि बेलन की ऊंचाई एच डैश जो आपने मानी है, एच डैश इक्वल टू कितना आएगा। देखिए एच डैश, एच डैश आप इसके अंदर देखेंगे तो आपकी कितनी होगी, ये बेलन की ऊंचाई यहां से लेकर यहां तक की आपकी एच डैश होगी, ये एच डैश है, इतनी लंबाई ओ से एम तक, इसको ओ एम भी आप बोल सकते हैं। ओ एम मुझे निकालना है तो देखिए पूरी जो शंकु की हाइट है उसमें से ए एम को मैं माइनस कर दूं, यानी कि बच्चे कहें कि मैं एच में से आपका ए एम माइनस कर दूं तो ये क्या आ जाएगी, आपकी बेलन की ऊंचाई जो है एच डैश के बराबर मान आ जाएगा। इसको समीकरण एक नाम दे देते हैं, इसको एक। ए एम की वैल्यू हमें निकालनी है तो देखिए त्रिभुज आपका एम ए एस के अंदर देखिए त्रिभुज एम ए एस में आप देखते हैं ए एम आपको फाइंड आउट करना है। ए एम बटावा ये एस एम मतलब कि त्रिज्या आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, ए एम का मतलब क्या हुआ, अल्फा के सामने लंब, और ये अल्फा के साथ वाला जो भुजा दिखाई दे रही है ये क्या हो गया आपका आधार हो गया। तो आधार बटा लंब क्या होता है, कोट अल्फा। आपका कोण कितना है, कोट अल्फा, यहां पर ये कोण अल्फा है तो कोट अल्फा लिख दिया। ए एम का वैल्यू कितना निकल कर आएगा देखिएगा, ए एम इक्वल टू आपका आ जाएगा आर कोट अल्फा, ये माना जाएगा। समीकरण एक से एच डैश का वैल्यू जो हो जाएगा h minus r cot alpha हो जाएगा। ठीक है, अब संक आपका बेलन का आयतन जिसको आपको अधिकतम करना है उसका फलन बनाना है, तो बेलन के आयतन का फलन बना लेते हैं। बेलन का आयतन v equal to, v equal to कितना हो जाएगा देखिएगा, v equal to आपका हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, आर त्रिज्या है, आर स्क्वायर आपका एच डैश, क्योंकि बेलन की ऊंचाई कितनी मानी हुई है, एच डैश मानी हुई है। एच डैश का वैल्यू समीकरण इसको मैं दो नाम दे दूं तो समीकरण दो से एच डैश की वैल्यू रखें तो v इक्वल टू देखिए पाई आपका आर स्क्वायर और यहाँ हो जाएगा h minus r cot alpha. आप जानते हैं बच्चों इसमें परिवर्तनशील राशि चर राशि कौन है, आपकी आर है, क्योंकि आप अलग-अलग बेलन बनाएंगे तो त्रिज्या परिवर्तनशील रहेगी, लेकिन एच क्या है, शंकु की ऊंचाई है, शंकु में कोई बदलाव नहीं हो रहा है, इसलिए एच और अल्फा क्या है, कांस्टेंट वैल्यूज हैं। तो अवकलन करते समय इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। V इक्वल टू देखिएगा अं-, अंदर मल्टीप्लाई करूं पाई आर स्क्वायर एच हो जाता है, minus pi r cube cot alpha हो जाता है, dv अपॉन किसके सापेक्ष, चर राशि के सापेक्ष, चर राशि कौन है, आर, तो dv अपॉन dr का वैल्यू जो होता है टू पाई आर एच यहाँ से मिलता है, और यहाँ पर minus three pi r square, r cube का थ्री आर स्क्वायर हो जाता है अवकलन, और कोट अल्फा कांस्टेंट वैल्यू है जो कि गुणा में लिखी जाती है। आगे बात करते हैं second derivative, d two v upon d r square का वैल्यू कितना हो जाएगा देखिएगा आपका टू पाई एच यहाँ से आपको मिलेगा, और यहाँ से देखिएगा आर स्क्वायर का अवकलन करोगे टू आर तो minus six pi r cot alpha आपको मिल जाता है। अब आपको पॉइंट निकालना है, जिस पॉइंट पे आपका आयतन अधिकतम होगा वो पॉइंट देखें कैसे निकालते हैं। D V upon d r equal to शून्य रखने पर आपको पॉइंट मिलेगा। पॉइंट कैसे मिलेगा, two pi r h minus three pi r square cot alpha equal to कितना, जीरो, और इम्प्लाइज दैट यहां से आप देखेंगे कि two pi r h equal to आपका three pi r square cot alpha. R एक जीरो, आर इक्वल टू जीरो नहीं हो सकती, नहीं तो त्रिज्या जीरो होगी तो बेलन क्या हो जाएगा, बेलन ही खत्म हो जाएगा, इसलिए आर का मान शून्य नहीं है, और आर का मान शून्य नहीं है तो आर से आर काटा जा सकता है, पाई से पाई काटा जा सकता है। कितना आ जाएगा, टू एच आपका लेफ्ट साइड में, राइट साइड में कितना बचेगा, पाई और आर कैंसिल होके थ्री आर कोट अल्फा आपको मिल जाता है। आगे बात करें अपन तो आर की वैल्यू मैं यहाँ से निकालना चाहूँ तो आर की वैल्यू कितनी आ जाती है, टू अपॉन थ्री एच, और कोट अल्फा इधर आके हो जाएगा आपका टेन अल्फा, ये आपको पॉइंट मिलता है। ठीक है, इस पॉइंट पे सेकंड डेरिवेटिव का मान निकालें, या मैं इसको इस तरह से भी लिख सकता हूं कि r cot alpha equal to दो बटा तीन एच, ये बातें आपके सामने आती हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब जब r इक्वल टू दो बटा तीन एच टेन अल्फा, तब second derivative d two v, d two v upon d r square, second derivative positive आता है या नेगेटिव, ये हम चेक करेंगे। तो इक्वल टू, देखिएगा आगे बात करते हैं कितना वैल्यू निकल कर आता है बच्चों के पास, d two v upon d r square. देखिए टू पाई एच, तो ये आपका टू पाई एच आपका लिख दिया, और उसके बाद minus six pi, minus six pi, और आर कोट अल्फा का वैल्यू आप यहाँ से लिख सकते हैं कि आर कोट अल्फा की value two upon three h into two upon three h, three से सिक्स टू टाइम कटेगा, और आप देखते हैं कि यहाँ पर आपकी वैल्यू हो जाती है माइनस का टू पाई एच, यानी कि जो कि आपकी नेगेटिव वैल्यू है स्टूडेंट्स। और सेकंड डेरिवेटिव इस पॉइंट पर क्या आया, नेगेटिव आया, इस वजह से बच्चे क्या कह देंगे, अतः r इक्वल टू दो बटा तीन एच टेन अल्फा या r cot alpha equal to आपका कितना, दो बटा तीन एच पर बे, बेलन का आयतन अधिकतम होगा, और बेलन का आयतन अधिकतम होगा तो बात कर लेते हैं अब हम एच डैश की। एच डैश का मतलब बेलन की ऊंचाई, बेलन की ऊंचाई इक्वल टू शंकु की जो ऊंचाई थी माइनस आपका कितना हुआ था ऊपर देखिएगा, एच डैश इक्वल टू आपने वैल्यू निकाल रखी थी h minus r cot alpha. तो यहां से आप दे देंगे कि यहां देखेंगे कि यहां पर h minus r cot alpha. अब बच्चे कहेंगे h dash equal to implies that h minus r cot alpha की वैल्यू आपने अभी बताई टू बाई थ्री एच ऊपर पॉइंट निकाल रखा है आपने, equal to one by three h आपका आ जाता है। इंप्लाइज दैट एच डैश का मतलब क्या हुआ, बेलन की ऊंचाई, और इक्वल टू एक बट्टा तीन एच का मतलब शंकु की ऊंचाई। इस तरह से आप देखते हैं कि बेलन की जो ऊंचाई है वो शंकु की ऊंचाई की एक बट्टा तीन है जब आपका आयतन v क्या है, अधिकतम है। तो यहाँ पर v अधिकतम होने पर आपके बेलन की ऊंचाई शंकु की ऊंचाई का एक बटा तीन हो जाती है। एक बात तो ये सिद्ध होगी। और जब ऐसा होगा तो बेलन का अधिकतम जो आयतन यानी कि बेलन का उच्चतम आयतन आयतन कितना होगा, v इक्वल टू, v में ये पॉइंट रख दें, पॉइंट कौन सा रख दें, r इक्वल, r की जो वैल्यू है आपने फाइंड आउट की हुई थी कितना, दो बटा तीन एच टेन अल्फा या r cot alpha equal to two by three h, उसके अंदर हम पुट कर देंगे। बेलन का आयतन कितना था आपका, आपका था pi r square h dash. चलिए v equal to pi r square का मतलब r की value two by three h tan alpha का होल स्क्वायर और एच डैश का मतलब h minus r cot alpha, ये आपका एच डैश का वैल्यू रख दिया। आगे बात करते हैं v की वैल्यू देखिएगा, v इक्वल टू ये पाई होल स्क्वायर करेंगे तो ये फोर और थ्री का नाइन एच स्क्वायर, ये आपका टेन स्क्वायर अल्फा हो जाने वाला है। यहाँ पर देखिए h minus r cot alpha की वैल्यू कितनी है, टू बाई थ्री एच, जो आपने ऊपर पॉइंट में फाइंड आउट की है। आप आगे देखेंगे v equal to pi four by nine h square tan square alpha और यहाँ पर देखेंगे h minus two by three into h minus करेंगे तो वन बाई थ्री एच आपको मिल जाने वाला है। आगे देखिए अधिकतम आयतन v की वैल्यू कितनी बनेगी, तीन को नौ से गुणा करेंगे ये चार बट्टा सत्ताईस हो जाएगा, आपका पाई हो जाएगा, h into h square h cube हो जाएगा और टेन स्क्वायर अल्फा हो जाएगा। तो ये जो आयतन मिला किस पॉइंट पर, आपका r cot alpha equal to आपका टू बाई थ्री एच वाले पॉइंट पर जो आयतन मिला वो क्या हो गया, अधिकतम हो गया। और अधिकतम आयतन की वैल्यू इतनी है जो कि क्वेश्चन में दी गई थी आपको सिद्ध करने के लिए। इस तरह से बच्चे इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। बच्चों आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।